आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी के बारे में, जिनसे जुड़ी सूत्रों से बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। खबर है कि एक बार फिर राजद से मुकेश सहनी की बातचीत आगामी लोकसभा चुनाव में गठबंधन को लेकर शुरू हो गई है और बताया जा रहा है कि यह बातचीत आखिरी दौर में ही है, जो कि आज से कल के बीच में फाइनल हो जाना है कि मुकेश सहनी का राजद से गठबंधन होगा या नहीं। साथ ही ये भी पता लग जाना है कि अगर गठबंधन होता है तो मुकेश सहनी की पार्टी किन किन सीटों पर चुनाव लड़ेगी। सूत्रों के मुताबिक जिन सीटों पर मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी के लड़ने की बात चल रही है, उसको एक एक करके बताएं। उससे पहले आपको बता दें कि बिहार में लगभग सभी पार्टियों की स्थिति स्पष्ट हो चुकी है कि कौन सी पार्टी किस गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेगी। यहाँ तक कि पशुपति कुमार पारस ने भी इधर उधर प्रयास करके देख लिया कि उनका कहीं गुजारा नहीं होने वाला है, तो उन्होंने एनडीए में ही रहने का निर्णय ले लिया है। लेकिन मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी ही इकलौती पार्टी बच गई है, जिसका रुख अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। लेकिन सूत्रों के मुताबिक जो खबर सामने निकल कर आ रही है, उसमें यह बताया जा रहा है कि एक बार फिर राजद से गठबंधन को लेकर मुकेश सहनी की दिल्ली में tejashwi yadav से बातचीत हुई है, जिसमें सीटों के साथ साथ मुकेश सहनी की विशेष मांग निषाद आरक्षण पर भी चर्चा हुई है, जो कि काफी सकारात्मक रहा है। और बताया जा रहा है कि अगले एक से दो दिनों में गठबंधन पर फैसला हो जाने वाला है। बात करें सीटों की तो सूत्रों की माने तो tejashwi yadav और सहनी के बीच दो सीटों पर सहमति बनी है, लेकिन वे कौन सी दो सीटें होंगी इस पर मंथन जारी है। बताया जा रहा है कि दो फॉर्मूले पर विचार किया जा रहा है ताकि सहनी के लिए दो सीटें एडजस्ट की जा सके। बात करें उन दो फॉर्मूलों की तो उसमें पहला फॉर्मूला यह है कि एक सीट मधुबनी राजद अपने कोटे से दे दे और एक सीट मुजफ्फरपुर कांग्रेस अपने कोटे से दे दे। वहीं दूसरा फॉर्मूला यह है कि मधुबनी के साथ साथ एक और सीट राजद ही वीआईपी के लिए एडजस्ट करे। खैर अब देखना होगा कि क्या आखिरकार निष्कर्ष निकलता है। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।